वक्त जब फैसला लेता है तो जज को भी कभी-कभी अपने लिए वकील खड़े करने पड़ते हैं। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 24 अगस्त के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही साथ आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 24 अगस्त 2022 है और दिन बुधवार का है। आज के विशेष उपाय में क्या होता है अभिजीत मुहूर्त। आपने अक्सर सुना होगा, दिवाली की पूजा करें, कोई भी पूजा करें, जो भी पूजा होगी उसमें हमेशा एक बार तो अभिजीत मुहूर्त का नाम आपने सुना ही है। तो होता क्या है ये इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाऊंगा। बात करते हैं पंचांग की, तो संवत दो हज़ार उन्यासी यानी कि 2079 का भाद्रपद कृष्ण पक्ष चल रहा है। द्वादशी तिथि है सुबह के आठ बज के तीस मिनट तक, जिसके बाद में त्रयोदशी तिथि आरंभ होगी। पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा आज के दिन दोपहर के एक बज के अड़तीस मिनट तक, जिसके बाद में पुष्य नक्षत्र आरंभ होगा। वहीं पे मिथुन राशि का चंद्रमा जो है वो सिर्फ और सिर्फ सुबह के छह बज के पचपन मिनट तक है। उसके बाद में कर्क राशि का चंद्रमा होगा। तो आज का पूरा दिन जो आप देखेंगे कर्क राशि के चंद्रमा में ही बिताने वाले हैं, तो इसके बेसिस पर ही आपका आज का प्रेडिक्शन किया जाएगा। राहु काल का समय इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार अगर देखा जाए तो दोपहर के 12 बजे से लेकर के 1:30 बजे तक है। वहीं पे शुभ चौघड़िया मुहूर्त, जिसमें सभी शुभ काम किए जाते हैं, बिना किसी विघ्न के आपका काम पूर्ण होता है, वो समय है सुबह के छह बज के अट्ठारह मिनट से नौ बज के अट्ठारह मिनट तक और वापस से दोपहर में चार बज के अड़तालीस मिनट से छह बज के अट्ठारह मिनट तक। फिर बात आती है आपके यात्राओं की, तो यात्रा करने के लिए अगर आप चाहते हैं कि पूर्व दिशा में यात्रा करें तो ये आपके लिए शुभ है, पर उत्तर दिशा में यात्रा करने की सोच रहे हैं, निकलने वाले हैं, तो काफी बार एक तो मैंने आपको टोटका बताया है जो कि लौंग का है, उसके अलावा दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए तिल खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ कर सकते हैं। फिर बात आती है आज के दिन सूर्योदयकालीन कुंडली में कौन से राजयोगों का साथ मिल रहा है। तो सबसे पहले आश्रय योग, कलद्रुम योग, सफल अमल कीर्ति योग, अखंड साम्राज्य योग, भारती योग, हर्ष योग और सरल योग का आपको साथ मिलने वाला है। इसी के साथ में आपको एक जानकारी देना चाहता हूं जो शायद आप ही के भले के लिए हो। कोशिश तो हमेशा यही रहती है कि जो भी यहां पे बात हो वो आपके भले के लिए हो। तो आज मैं बात कर रहा हूं बच्चों की जो कंपटीशन एग्जाम देते हैं, जो स्कूल में पढ़ रहे हैं। काफी समय से ये देखा जा रहा है कि ऑनलाइन क्लासेस के चलते बच्चे कंप्यूटर के सामने हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, पर क्या वो सच में पढ़ाई ही है?
आप और मैं दोनों ही इस सवाल के साथ में जूझ रहे हैं। अगर पढ़ते हैं तो मार्क्स क्यों नहीं आते? इतनी कोशिशें करते हैं, इतना समय तक अपने आप को अपने सामने की किताब में घुमाए रखते हैं, पर फिर भी जब पूछो तो बोलते हैं कि पढ़ तो बहुत रहा था पर मार्क्स नहीं आए। कंपटीशन एग्जाम की जब बात होती है तो वहां पे जरूरत होती है इंटेलिजेंस की। ऐसा नहीं है कि आप इंटेलिजेंट नहीं है, हर इंसान जो इस धरती पर है हर कोई इंटेलिजेंट है, हर कोई बुद्धिमान है। बात यही है कि आपकी बुद्धि कौन सी दिशा में चलती है। सबसे जरूरी तो यही है कि आपका फोकस कहां पे है, आपका पैशन क्या है। वो जमाना चला गया जब सिर्फ इंजीनियरिंग, एमबीए और डॉक्टर और इंजीनियर बनना ही एक अकेला माध्यम था। आज के समय में बहुत सारी फील्ड्स हैं, जहां पे भी आप हाथ डालें वहां पे एक एक्सपर्ट है और वो एक्सपर्ट कमाता जरूर है। ये चीजें सोचना छोड़ दीजिए कि बच्चा करेगा क्या। चिंतित माँ-बाप सबसे ज्यादा हैं कि हमने तो हमारी जिंदगी गुजार ली, हमने हमारे बच्चों के लिए सब कुछ कर लिया, आगे बच्चे क्या करेंगे, वो अपने पैरों पे कब खड़े होंगे। बच्चे की उम्र 25 हो गई है, 28 हो गई है, शादी कब होगी, कब अपने आप को सेटल करेगा, कब अपना कमाना शुरू करेगा। सवाल बहुत। ऐसे में एक उपाय के तौर पे, जिसको मैं रामबाण उपाय बोलता हूं क्योंकि ये स्वयं मैं भी कर चुका हूं, आपको जितने उपाय बताता हूं मैं, आप मान करके चलिए उसमें से 100 में से 99 उपाय मैं स्वयं कर चुका हूं। आज जो आपको उपाय के बारे में बता रहा हूं वो है सरस्वती कवच और अष्टविनायक कवच। 18 वर्ष की आयु से नीचे का जो बच्चा है उसे सरस्वती कवच जरूर पहनाइएगा। ये वो चमत्कारी कवच है जो 33% लाने वाला बच्चा पहनने पर 85% और 90% लाया है स्कूल में। अष्ट विनायक कवच, ये वो कवच है जो आपकी संतान को गलत मार्ग पे जाने से रोकने का काम करता है। गणेश जी महाराज का आशीर्वाद हो तो क्यों आपका बच्चा आगे नहीं बढ़ेगा? कोई भी विघ्न है उसको विनाश क्यों नहीं करेंगे? सोच करके देखिएगा। गणेश चतुर्थी आ रही है। गणेश चतुर्थी के अवसर पर अपने बच्चों के लिए, जिनके लिए पूरी जिंदगी मेहनत की है, उनके लिए इस बार ये कवच को जरूर बनवाएं। उनको धारण करने पर विवश करें। अगर मना करते हैं तो उनको बोलिए कि तुम्हारे भले के लिए है, इसे पहन करके देखो। मान करके चलिएगा, रामबाण उपाय जब बोलता हूं तो उसका मतलब रामबाण है। हाँ, इस बात का जरूर ध्यान रखने की जरूरत है, जब मैं बोलता हूं 18 वर्ष तक सरस्वती कवच पहन सकते हैं, यहां पे एक शायद मेरी गलती है, या ये बोल सकते हैं कि आज के सिनेरियो को देखते हुए इस बात को समझने की जरूरत है कि 10th class तक का जो बच्चा है वो सरस्वती कवच पहन सकता है।
यहाँ पे जैसे ही 11th क्लास में आप आ जाते हैं, आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारियां करनी शुरू करते हैं, या तो फिर अपनी स्कूलिंग के साथ में आज की तरह में फिटजी के एग्जाम, आईआईटी जेईई के एग्जाम, नीट के एग्जाम और इन सब की तैयारियां चलती है। अगर वो तैयारियां आपकी शुरू हो रही है 11th क्लास से, तो ऐसे में इस सिचुएशन के अंदर आप अष्ट विनायक कवच जो है वो 11th से ही पहनना शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे अर्ली मूवर एडवांटेज बोलिए या तो फिर कंपटीशन में सबसे पहले सबसे आगे बढ़ने की जो यहाँ पे होड़ है वो आपकी पूरी हो सकती है। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि की। मेष राशि के लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 21 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन 67% सपोर्ट की बनती है। फोर्थ हाउस का चंद्रमा अपने आप में नेगेटिविटी फैलाने का काम जरूर करने वाला है और इस नेगेटिविटी को आप अपने ऊपर हावी होने दिए तो ना ही सिर्फ परेशान होंगे बल्कि नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो ऐसे में आज के दिन घर परिवार के अंदर एक अजीब सा माहौल देखने को मिलेगा। ऐसा लगेगा सबके सब आपके पीछे ही हाथ धो करके पड़े हैं। कोई बात है या तो फिर कोई डिस्कशन है जिसके अंदर आपके इन्वॉल्वमेंट जरूरी है, पर आप उससे बच करके भागने की कोशिश कर रहे हैं। ये चीज़ों को यहाँ पे और ज़्यादा परेशान कर सकता है, बद से बदतर बना सकता है। इसके लिए आपको तैयार रहने की ज़रूरत है। यहाँ पे 67% सपोर्ट जो है वो बात यही है कि जो भी आप बोल रहे हैं नाप तोल करके बोलिए, इस तरीके से बोलिए कि कोई भी कमिटमेंट नहीं देना है। आज के दिन इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए जो भी लोग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में, इनफॉर्मल अफेयर में चल रहे हैं, यानी कि गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का रिलेशनशिप चल रहा है, उनको भी बहुत ज़्यादा सोच समझ करके अपने कदम आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। हर कदम फूंक करके रखने की ज़रूरत है। इसका कारण यह है कि इन रिलेशनशिप्स की वजह से, इस वजह से ये जो रिश्ता है आपका, इस वजह से आप पर और आपके परिवार पर कलंक लग सकता है। इस बात को आपको ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना है। अगर ये दो चीज़ों पे आपने कंट्रोल पा लिया तो फिर आज के दिन बिजनेस वाइज देखें, नौकरी की तरफ देखें तो आपको कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। पर अगर नहीं कंट्रोल रख पाए तो आपको दोनों ही तरफ हानि उठानी पड़ सकती है। अपने सीनियर से आपको खरी खोटी सुननी पड़ सकती है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 3। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। थर्ड हाउस का चंद्रमा है पर प्रत्यारी तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में 38 डॉट्स हैं जो ओवरऑल आज के दिन को 80% पॉजिटिव बनाते हैं। खास तौर पे थर्ड हाउस का चंद्रमा इन्वेस्टमेंट्स के लिए माना जाता है। तो आप में से जो भी शेयर मार्केट में, कमोडिटी मार्केट में काम करते हैं, जो भी इन्वेस्टमेंट्स का काम करते हैं, ब्रोकरेज का काम करते हैं, इंडिया के बाहर रहते हैं और वहां पे गैम्बलिंग करते हैं, कसिनोज में जाते हैं, जो आपका एक एडिक्शन है, तो वहां पे आज के दिन फायदा उठाने को आपको मिल सकता है। ऐसे समय में अच्छी कमाई आपको देखने को मिल सकती है। सुख सम्मान मान प्रतिष्ठा में भी आपको वृद्धि देखने को मिलती है। ओवरऑल देखा जाए प्रॉफिटेबल दिन कैसे होता है वो आज के दिन आपको देखने को मिलेगा। हर जगह पे सफलता तो मिलेगी ही, पर इसी के साथ में चलते फिरते में कहीं से कोई इंफॉर्मेशन मिल जाना, कोई टिप मिल जाने से आपको फायदा पहुंच सकता है। इसके लिए आंख और कान दोनों खुले रखिएगा, आसपास में जरूर ध्यान दीजिएगा कि क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा। हेल्थ वाइज कोई समस्या देखने को नहीं मिलने वाली। ऐसे समय में खास तौर पे अपने पिताजी से आज के दिन बहुत अच्छे से आपको सपोर्ट मिल सकता है। अगर आपको सपोर्ट की ज़रूरत थी, किसी बात को लेकर के आप उदास थे, इमोशनली हर्ट थे, या तो फिर फाइनेंशियल बोलिए, कॉन्टैक्ट वाइज बोलिए, बिजनेस के अंदर बोलिए, हेल्प चाहिए तो आज के दिन पिताजी के तौर पे आपको मिल सकती। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, जो आज के दिन को और ज़्यादा बेहतर बनाने का काम करेगा और ज़्यादा अच्छी कमाई देने का काम करेगा। शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। सेकेंड हाउस में चंद्रमा है, पर वहीं पे विपत तारा का साथ मिल जाता है, जो अपने आप में ऑलरेडी दिन को आपके लिए 67% तक सपोर्टिव यहाँ पे खत्म कर देता है, यानी कि जो सपोर्ट है वो खत्म कर देता है। इसमें सिर्फ और सिर्फ 33% आज के दिन सपोर्ट मिल सकता है, वो है अष्टक वर्ग के कारण। ऐसे में डिससेटिस्फैक्शन होना, बहुत काम करने के बाद में भी जो मेहनत की है उसका फल ना मिलना। अगर आप डेली वेज अर्नर हैं या ऐसा कुछ काम करते हैं कि आज आपका प्रोजेक्ट एंड हुआ है और वहां पे आपको सामने से चेक या तो फिर कैश मिलना था, तो सामने वाला टालने का काम शुरू कर सकता है आज से, और इसके लिए आपको तैयार होने की ज़रूरत है। जैसे ही सामने वाला टालने की कोशिश करे, उनसे पोस्ट डेटेड चेक ले लेना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहे। ऐसे में असफलता होना या तो फिर लालच प्रवृत्ति ज़्यादा आपके अंदर हावी होना, आगे वाले लोगों से या तो फिर अपने ही टीम मेंबर से किसी बात को लेकर विवाद होना और उस विवाद के अंदर बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाना और सबके ऊपर बरस पड़ना, इस चीज़ से आपको अपने आप को रोकने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं पे ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये आपके आगे फ्यूचर आने वाले को, आने वाले समय को यहाँ पे डिसबैलेंस कर सकती है। इस तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। ऐसे समय में चाहे पैसे कम ही मिल रहे हो पर हाथों हाथ मिले तो ज़्यादा बेहतर है। उस पैसे को ले लेना, आप जीत में रह सकते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए राशि भाव से फर्स्ट हाउस में यानी कि राशि भाव में ही चंद्रमा है, जो बहुत पॉजिटिव माना जाता है। वध तारा का साथ मिल जाता है जो कि नेगेटिव है, पर अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स मिल रहे हैं, जो ओवरऑल अगर देखा जाए तो 70% तक आपके दिन को आपके लिए पॉजिटिव बनाने का काम करेंगे। फर्स्ट हाउस का चंद्रमा सेल्फ डेवलपमेंट के लिए बोला जाता है, उजागर होने के लिए बोला जाता है, अपने आप के अंदर कॉन्शियसनेस जो है उसको एक्टिव करने के लिए जाना जाता है, तो सेल्फ कॉन्फिडेंस भी इससे बढ़ता है। भक्ति की भावना जो है वो आज के दिन आपके सिर चढ़ के बोलने वाली है। वो चीज़ आपको महसूस होगी कि किसी भी तरीके से कैसे भी करके आज के दिन मन में इच्छा आ रखी है कि मंदिर जाना है, फिर वो स्वयं जाए, दोस्तों के साथ में जाए, परिवार के साथ में जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर खुद को मन से इच्छा हो रखी है, ये आज के दिन जरूर कीजिएगा। इस चीज के अंदर किसी और के इंतजार में अपना दिन मत खराब कीजिएगा। खास तौर पे ऐसे समय में भोग विलास की वस्तुएं बोल दीजिए, अपने लिए सेल्फ डेवलपमेंट के कोर्सेज बोल दीजिए, अपनी इमेज को सुधारने के लिए, चाहे ब्यूटिफिकेशन के लिए सैलून जाना पड़े, कुछ भी हो, तो जो आपको बेहतर कर सके, आपको और ज़्यादा प्रेजेंटेबल बना सके, उस तरफ आपको अपने कदम आगे बढ़ाने आज ज़रूर चाहिए। ऐसे में सम्मान मिलना, अच्छे गिफ्ट्स मिलना, अप्रिशिएट होना, कोई राह चलता ही आपकी तारीफ कर दे तो दिन बन पड़ता है। तो यही चीज़ आज के दिन देखने को मिलेगी कि राह चलता हुआ इंसान भी आपसे अट्रैक्ट हो रहा है, आपके ऑरा जो है, आप जो बात कर रहे हैं उसके अंदर साथ में आके इन्वॉल्व होने की कोशिश कर रहा है। ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा खुश करने का काम करेगी और आपके कॉन्फिडेंस को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने का काम करेंगी। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स हैं। ओवरऑल देखा जाएगा तो एटी परसेंट सपोर्ट भी मिल जाता है। ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा जो है वो इमोशनली इंबैलेंस कर सकता है, डिप्रेस कर सकता है। ये बोला जा सकता है कि काम करते हैं फ्रस्ट्रेट होना शुरू हो गए कि एक ही काम किए जा रहे हैं और बार-बार कोई प्रॉब्लम के कारण उस काम से हटना पड़ रहा है, तो फ्रस्ट्रेट होना शुरू कर देंगे। पर जो एटी परसेंट सपोर्ट है वो अपने आप में इस इमोशन को दबाने का काम करेगा, आपके जो अटके हुए काम है उसको चलवाने का काम करेगा। ऐसे में हेल्थ वाइज थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है, ज़्यादा कोई बड़ी परेशानियां देखने को नहीं मिलेगी। और यात्रा करने में, खास तौर पे यात्रा करने में आज के दिन आप जो आपके पास में डॉक्यूमेंट्स हैं, जो पेन ड्राइव्स हैं, लैपटॉप है, हर चीज़ को बहुत ध्यान से लेकर के चलिएगा। अगर कहीं पे प्रेजेंटेशन देने जाना है तो डबल चेक कर लेना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि दूध का जला छाछ भी फूक फूक करके पीता है। ये कहावत जो है ये आप पर ना आ जाए। ऐसे समय में कहीं ना कहीं पे ये बोला जा सकता है कि आलस ज़रूर देखने को मिलेगा आपके अंदर। किसी काम को कर रहे हैं, फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, तो अल्टीमेटली दिमाग में ये चीज़ आएगी कि ये काम करना ही नहीं है, बाद में कभी आके कर लेंगे। ये चीज़ों को टालने का काम जो है वो मत कीजिएगा। अस्सी परसेंट सपोर्ट, मैं फिर से बोलता हूँ, अस्सी परसेंट सपोर्ट मिल रहा है, सफलता ज़रूर मिलेगी। जो काम कर रहे हैं वो पूरा कर लीजिए। रुकावटें देखने को मिलेगी, पर रुकावटों से डरना नहीं है। सिंह राशि के हो, सिंह हो, जंगल का शेर जो होता है वो कभी भी शिकार को छोड़ता नहीं है। दो कदम पीछे लेता है तो वापस आगे बढ़ता है। तो वही चीज आज आपको भी करनी है। शुभ रंग रहेगा येलो कलर आपके लिए, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। आइए अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है जो कि शुभ है। अष्टक वर्ग में पच्चीस डॉट मिलना यह भी शुभता फैलाता है, पर नक्षत्र तारा में विपत तारा का साथ मिलना यहाँ पे पॉजिटिवनेस को कुछ कम करने का काम करने वाला है। तो इसी के कारण यहाँ पे बोला जा सकता है कि पचहत्तर परसेंट तक फिर भी आपको आज के दिन पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिलेगी।
ऐसे में जो भी आप आज के दिन काम कर रहे हैं, काम होगा जरूर, चाहे आप वसूली के लिए बाहर निकल रहे हैं यानी कि कैश कलेक्शन के लिए बाहर निकल रहे हैं, मार्केट में रुपए दिए हुए हैं उसको वापस लेना चाहते हैं, नौकरी पर जा रहे हैं, तो नौकरी के अंदर आज के दिन ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, पहुंचने में कुछ देरी हो सकती है, कहीं ना कहीं पे किसी कारणवश आज के दिन डीले आपको देखने को मिल सकता है, पर पहुंचेंगे जरूर, सावधानी पूर्वक पहुंचेंगे, सेहतमंद पहुंचेंगे और अपना काम पूरा कर पाएंगे। ऐसे में अच्छा धन लाभ मिलना, अच्छी योजनाएं बनना, अच्छे से काम पूर्ण होना, ये सभी चीजें देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं पे ये बोला जा सकता है आज के दिन कि जो आपके अगेंस्ट में काम करते हैं, यानी कि आपकी एक टीम है, सामने दूसरी टीम है, वो टीम आपको हराने की जो कोशिश कर रही है या फिर पर्सनली सिर्फ और सिर्फ आप पे अटैक करते हैं, तो आज के दिन उन लोगों पे, उस टीम पे कंट्रोल पा लेना, उनसे आगे बढ़ जाना, कंपटीशन में जीत जाना, ये सभी चीजें देखने को मिल सकती हैं। ऐसे में खास तौर पे जो भी आज के दिन आप यात्रा करने वाले हैं, ये यात्रा यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बिजनेस पर्पस से अगर आप कर रहे हैं तो इस बिजनेस पर्पस की जो यात्रा है आपकी लाभकारी जरूर सिद्ध होगी। इसके अंदर कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस एक चीज का ध्यान रखना है, कन्या राशि आप इमोशनल ज्यादा रहते हैं, ये जो इमोशंस हैं आज के दिन इसको कंट्रोल करने की जरूरत है। कोई चीज डीले होती है, थोड़ी आराम से नहीं मिलती है, मेहनत पूरी लगती है पर जितनी जल्दी नहीं मिलती उसके लिए हताश नहीं होना है, आगे बढ़ते रहना। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 75% पॉजिटिव है। यहाँ पे आज के दिन जो काम करते हैं उसमें सफलता मिल सकती है, सुख सम्मान आपको मिल सकता है, खासतौर पे अप्रिसिएशन जिसको बोलते हैं वो आपको मिल सकता है। और ऐसे में अगर आज के दिन कोई अवार्ड या रिवॉर्ड की सिचुएशन, किसी चीज को लेकर के आज के दिन रिकग्निशन मिलने वाला है ऑफिस में, तो उसके अंदर आप दावा कर सकते हैं कि आपका नाम जरूर लिया जाएगा। आज जो भी लोग पॉलिटिकल फिगर्स हैं, यानी कि पॉलिटिशियन अगर आप हैं, अपने एरिया के अंदर बहुत ही ज्यादा सोशल वर्क करते हैं, सोशल कॉजेज के लिए आप खड़े रहते हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, मार्केटियर हैं, तो इन चीज़ों में आज के दिन जो भी ये काम करते हैं, जो अभी मैंने आपको चीज़ें बताई है, तो इसके अंदर जो भी लोग हैं वो आज के दिन ज़रूर फ़ायदा कमाएंगे, यानी कि अच्छा नेम फेम भी होगा और कमाने का भी आज के दिन मौका ज़बरदस्त मिलने वाला है। ऐसे समय में नौकरी करने वाले जो लोग हैं वो थोड़े डरे हुए ज़रूर रह सकते हैं। ये बोला जा सकता है कहीं ना कहीं पे आपके मन मुताबिक चीज़ें ना चलने के कारण, अचानक से बदलाव होने के कारण, या तो फिर जो आप काम करते थे उसको अचानक से रोक दिया जाए, आप टेंशन में आ सकते हैं उसके लिए, पर टेंशन नहीं लेना। सिर्फ और सिर्फ आज के दिन को बिता करके देख लीजिए, निकाल करके देख लीजिए, ज़्यादा सोचिएगा मत। कल वापस आएंगे एक नए पर्सपेक्टिव के साथ में, जब आएंगे तो आप इस चीज़ को अप्रिशिएट करेंगे कि जो भी बदला गया था या तो फिर यहाँ पे जो भी चेंज हुए हैं ये मेरे हित के लिए हुए हैं। कई बार होता है कि सीनियर्स के फेवरेट होते हैं एम्प्लॉय, फेवरेटिज्म है ज़रूर, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, तो ऐसे में जो फेवरेटिज्म है वो बोल करके शायद ना जताया जाए, पर एक्शंस में दे दिया जाए। तो यही एक्शन जो लिया गया है इसमें आपको ये भनक जरूर पड़ जाएगी कि आप कहीं ना कहीं पे चहेते हैं अपने सीनियर्स के। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, जो मिले जुले प्रभाव बोले पर ज्यादा नेगेटिव प्रभाव देने के लिए जाना जाएगा। वहीं पे मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स ओवरऑल सिचुएशन को आपके लिए सिक्सटी सेवन परसेंट यहाँ पे सपोर्ट का बनाते हैं। तो ऐसे में आज के दिन पढ़ाई करने वाले जो बच्चे हैं, खासतौर पे जो स्टूडेंट्स हैं, उनको बहुत ही ज़्यादा प्रेशर झेलना पड़ सकता है, या फिर जो काम किया हुआ था, इतनी मेहनत जिस चीज़ पे की गई थी वो मेहनत वेस्ट हो जाए, इस चीज़ का डर उनको सता सकता है। ऐसे में मन अशांत होना, कहीं ना कहीं पे इतना टेंशन लेने की वजह से तबीयत खराब हो जाना, गुस्से में आकर के अपने ही दोस्तों से, टीचर से बदतमीजी कर बैठना, ये सभी चीज़ें देखी जा सकती है। ये तो हुई यंगस्टर्स के लिए जो बच्चे पढ़ रहे हैं। अब बात आती है उनकी जो व्यापारी वर्ग के इंसान हैं, बिजनेसमैन हैं, जो भी नौकरी करते हैं, तो आपको भी कहीं ना कहीं पे आज के दिन अपने आप पे कंट्रोल रखने की ज़रूरत होगी। किस तरीके से बात करते हैं, क्या बोलते हैं, किनको बोलते हैं, इस पे ध्यान रखिएगा। हो सकता है कि आपके सामने जो इंसान बैठा है ओहदे के अंदर छोटा हो सके, आपके जितना धनवान भी ना हो, पर इन चीज़ों के बावजूद एक ज़रूर बात ध्यान में रखने की है कि समय है वो बदलता है, और जब बदलता है समय तो इंसान की परिस्थिति को भी बदलता है। तो ऐसा ना हो कि आज वो जहां पे बैठा है कल आपको वहां पे बैठना पड़े, और आज आप जो उसको खरी खोटी सुना रहे हैं कल आपको सुननी पड़े। इसके लिए जो भी सामने है बड़े ही मित्रवत तरीके से, बड़े ही प्यार से बात कीजिए, सम्मान देकर के बात कीजिए, चाहे कुछ भी गलत हुआ हो, जो गलत हुआ है उसको सुधारा जा सकता है, नुकसान है वापस कमाया जा सकता है, इस बात को ध्यान में रखना है। ऐसे में शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा है, वहीं पे जन्म तारा का साथ भी मिल जाता है और अष्टक वर्ग में सिर्फ और सिर्फ बीस डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन अगर आप देखेंगे तो एट्थ हाउस का चंद्रमा इमोशनली इंबैलेंस करता है। नक्षत्र तारा में जन्म तारा का साथ होना, इस इमोशनल इंबैलेंस की बात कीजिए या फिर लॉसेस की बात कीजिए, उसको बढ़ाने का काम करेगा। वहीं पे अष्टक वर्ग में सिर्फ और सिर्फ बीस डॉट्स, इसको मैं बोलूंगा कि यहाँ पे सपोर्ट भी नहीं होगा। ये बोला जा सकता है कि जैसे तैसे करके आज के दिन इस दिन को बिताने की ज़रूरत है, निकालने की ज़रूरत है, टेंशन ज़्यादा नहीं लेनी है। हो सकता है जो मैं आपको यहाँ पे चीज़ें बता रहा हूँ ये सभी धनु राशि वालों के लिए बोल रहा हूँ। जो आप साइड में कुंडली देख रहे हैं, ये जो आपको कुंडली दिख रही है, ये सेम कुंडली आपकी नहीं होगी। तो यहाँ पे जो नेगेटिविटी है इसको पूरा पूरा अपने ऊपर मत ले लीजिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो धनु राशि जो है वो अपने आप में गुरु बोली जाती है, यानी कि एक टीचर है।
टीचर हमेशा आप देखेंगे दूसरों की सहायता करता है, दूसरों को आगे बढ़ाता है। जिसको वो पढ़ाता है वो करोड़पति बन जाता है, स्वयं करोड़पति नहीं बनता। तो क्या इसका मतलब यह है कि जो टीचर है वो किसी काम का नहीं? ये सोचना सबसे बड़ा गलत हो सकता है। जिस इंसान के अंदर ये पे कैपेबिलिटी है कि वो खुद नहीं बल्कि 100 लोगों को करोड़पति बना सकता है, तो आप सोच करके चलिए 100 करोड़ की उसकी नेटवर्थ है। एक फोन पर वो उन 100 लोगों को एक जगह पे इकट्ठा कर सकता है, वो उस इंसान की ताकत है और वो ताकत आपके पास में है। जब ये ताकत आपके पास में है तो नेगेटिव समय जरूर होगा, नेगेटिविटी आपको देखने को मिल सकती है कहीं ना कहीं पे। घर के अंदर क्या बात कीजिए, घर के बाहर की बात कीजिए, अपने संबंधों की बात कीजिए, वहां पे कुछ खींचाव आपको देखने को मिल सकता है, तनाव देखने को मिल सकता है, आसपास के लोग उंगली उठाने का मौका दे सकते हैं। पर जिस इंसान के पास में इतनी ज्यादा ताकत है वो बहुत आसानी से बाहर निकल जाना चाहिए, ज्यादा टेंशन नहीं लेना चाहिए। तो ऐसे में आज के दिन कहीं ना कहीं पे ससुराल की तरफ से और अपने दाम्पत्य जीवन में आपको तनाव देखने को मिलेगा। हेल्थ वाइज बात करें या फिर चोटिल होने की बात करें तो ये दोनों ही सिचुएशंस आज के दिन बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी आपके लिए बन रही है। ऐसे समय में नुकसान होना, स्वयं के कारण नुकसान होना, यहाँ पे ये बात जरूर ध्यान रखिएगा, यहाँ पे शत्रु एक्टिव नहीं है, खुद के कारण ही आपको नुकसान देखने को मिलेगा। और खास तौर पे जो नुकसान आपको देखने को मिलने वाला है ये बता देता हूं, आइदर शराब की वजह से, महंगी गाड़ियों की वजह से, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसेस की वजह से, ज्वेलरी की वजह से, अपने लाइफ पार्टनर पे या तो फिर अपने लव इंटरेस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा खर्च करने की वजह से आपको ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। तो इन चीज़ों पे आपको कंट्रोल रखने की ज़रूरत है, अपने हाथ को कस करके रखने की ज़रूरत है, कंट्रोल में रखिए चीज़ों को, ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसके अलावा जो भी बिजनेसमैन है या तो फिर नौकरी करने वाला है, आज के दिन प्रेशर ज़्यादा है, दबाव ज़्यादा है, आपको कुछ बोल दिया जा सकता है या तो फिर सामने से जो स्टाफ है आपका, जो बिजनेसमैन है उसका जो स्टाफ है वो सपोर्ट ना करे, कोई मशीनरी खराब हो जाए, तो इन चीज़ों से जो काम है वो थोड़ा रुक सा सकता है, स्लो पेस हो सकता है, पर यहाँ पे ये जरूर बोला जाएगा कि काम ठप नहीं होगा। तो इन चीज़ों को, इस नेगेटिविटी को लेकर के बहुत ज़्यादा अपने ऊपर हावी मत होने दीजिएगा। बाहर निकलने के रास्ते आपको मिलेंगे ज़रूर। और जहाँ पे मैं बार-बार बोलता हूँ कि जब आप धनु राशि के हो, एक टीचर हो, तो टीचर जो है वो दूसरों को जब सिखाता है तो खुद भी तो कुछ सीखता ही है। तो आपने अपनी ज़िंदगी में जो चीज़ें सीखी है उसको आज के दिन अप्लाई कीजिए, सोच समझ करके कदम आगे बढ़ाइए, ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए सेवेंथ हाउस का चंद्रमा है, संपत तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन ये जो बन रही है ये 100% पॉजिटिविटी की है। यहाँ पे 100 नहीं, आप 200, 300, 400 जितना परसेंट आप करना चाहते हैं उतना आप फायदा कमा सकते हैं। बस बात यह है कि आपकी काबिलियत कितनी है। किसी इंसान की 1 लाख रुपए बहुत बड़ी रकम है, और किसी के लिए एक लाख रुपए चने मूंगफली जितना है। यानी कि वो एक इंसान एक दिन में एक लाख खर्चता है और एक इंसान साल भर में एक लाख कमाता है। दोनों की परिस्थितियां अलग है, पर दोनों मकर राशि के हैं। तो क्या यह बोला जा सकता है कि मकर राशि हो नहीं सकती इन दोनों की? जीवन की परिस्थितियां, जीवन में कहां से उठे हैं, वो भी बहुत ज्यादा मायने रखता है। तो यही चीज आज के दिन आपको देखने को मिलेगी। हंड्रेड परसेंट डे पॉजिटिव जरूर है। ऐसे में अपने लाइफ पार्टनर को खुश करने की आप जो कोशिश कर रहे हैं, जो बातें करते हैं, जिस तरीके से आपकी बॉन्डिंग है, वो और ज़्यादा स्ट्रांग होती हुई नजर आएगी। ऐसे समय में बड़े-बड़े लोगों से मुलाकात होना, अच्छे लोगों से मुलाकात होना, अच्छी जानकारी मिलना और कहीं ना कहीं पे ये चीज़ बोली जाएगी कि ये जो जानकारी का क्षेत्र आपका बढ़ रहा है, जो आप दोस्त बना रहे हैं, एक्वेंटेंसेस बना रहे हैं, इससे आपको फ़ायदा कमाने का ज़रूर मौका मिलने वाला है। अक्सर कुछ लोग बोलते हैं कि बिजनेस क्लास में उड़ने का फ़ायदा क्या है। एक बहुत साधारण सी चीज़ है, शायद आपको लगेगा कि कुछ ज़्यादा बोल रहे हैं यहाँ पे, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, आप एक मिनट आगे कर लीजिएगा, पर यह बात बोलनी ज़रूरी है। आज से पहले चाहे आप राकेश झुंझुनवाला की बात करें, चाहे अंबानी जी की बात करें, चाहे वॉल्टर डिज्नी की बात करें, ये सभी लोग जस्ट अपना कैरियर शुरू किए थे, कमाना शुरू किए थे और उसमें अपने दिन की, पूरे दिन की कमाई सिर्फ और सिर्फ एक जगह पे जाकर के उड़ा देते। एक बार ऐसा करके जरूर देखते कि जो इतना ज्यादा खर्च करता है इंसान, वो बात क्या करता है वहां पे। किसी इंसान की आदत है शराब पीने की, या जैसे कि आप जानते हैं राकेश झुंझुनवाला विस्की के स्कॉच के बहुत बड़े शौकीन थे, तो बार में जाकर के बैठते थे, बहुत महंगा बार है। अंबानी जी चाय पीने के लिए होटल में गए थे जहां की एक कप चाय ही दो सौ रुपए की थी। तो दो सौ रुपए की चाय पीने वाला इंसान और दो सौ रुपए दिन के कमाने वाला इंसान जब एक जगह पर बैठते हैं तो दो सौ रुपए जो कमाता है उसको कुछ सुनने को मिलता है, कुछ जानकारी मिलती है, कुछ देखने को मिलता है। बात यही है, जो बिजनेस क्लास में उठता है हर इंसान ये नहीं हो सकता कि उस बिजनेस क्लास के लायक हो, पर जिंदगी में एक बार उड़ के जरूर देखना चाहता है कि वहां पे जो लोग बैठे हैं कर क्या रहे हैं, ऐसा क्या खास है कि वो इतना कमाते हैं और ये जो वहां पे एक बार बैठने गए वो क्यों नहीं। नजरिया है, बदल करके देखिए, एक बार अपनी जिंदगी में चीजों को थोड़ा बदलिए, चेंज जो है उसको वेलकम करने की जरूरत है आपको। ऐसे में मकर राशि का इंसान हेड स्ट्रांग होता है, यानी कि एक बार जो डिसीजन ले लेता है उसकी तरफ जरूर आगे बढ़ता है। और यही चीज आज के दिन आपको देखने को मिलेगी। जो आप काम करते हैं, जो आपका मोटिव है, जिस चीज के लिए आप काम कर रहे हैं, उसको हासिल जरूर करेंगे। कुछ प्रॉब्लम जरूर देखने को मिलेगी, पर उसकी तरफ आप जरूर आगे बढ़ेंगे और आज के दिन सफलता मिलेगी। ऐसे समय में जो भी लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं, कंस्ट्रक्शन रिलेटेड मटेरियल, चाहे आप सीमेंट की बात कीजिए, कंक्रीट की बात कीजिए, सरिया हो गया, वाटर प्रूफिंग का सामान हो गया, पेंट हो गया, जो भी कंस्ट्रक्शन के अंदर काम आता है सामान, उसका जो भी काम करने वाले हैं उन सभी को आज के दिन अच्छा मुनाफा देखने को मिलेगा। ये बोल सकते हैं कि मार्केट के अंदर जो आप सामान आपके पास में उसकी रेट में उछाल हो तो आपको फायदा मिल रहा है, अचानक से बहुत बड़ा ऑर्डर आ जाए तो आपको फायदा मिल रहा है। तो ये सभी चीज़ें आज के दिन आपको देखने को मिलेगी। अच्छी कमाई जरूर देखने को आज के दिन आपको मिलने वाली है। शुभ रंग रहेगा ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव।
अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव आपके लिए बनती है। ऐसे में कर्ज से राहत बोलिए, किसी से रुपए उधार लिए थे, दोस्त है या फिर कोई फर्म है, बैंक है, जिनसे भी आपने कोई उधार लिया है, अब चुकाने की बारी है। टेंशन थी कि ये मेरे पास में पैसे नहीं है, इस बार की शायद ईएमआई मेरी बाउंस हो जाएगी, तो ये जो गलत फहमी थी आज के दिन आपकी खत्म हो सकती। अच्छी कमाई होगी, अकाउंट में रुपए जरूर होंगे कि ये ईएमआई आपकी बाउंस ना हो। ऐसे ही समय में रोग मुक्ति की बात करें, सेहत अच्छी होने की बात करें, दूसरे शत्रुओं पर, चाहे घर के हैं या घर के बाहर, उनके ऊपर जीत हासिल करने की बात हो, आज के दिन आपको जरूर मिलने वाला है। ऐसे में अच्छी कमाई होना, संपत्ति के अंदर आपको बढ़ोतरी देखने को मिलना, खासतौर पे जो भी भारत के बाहर सट्टा खेलते हैं, कसीनो में जाते हैं, गैम्बलिंग करते हैं, उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन बोला जा सकता है। अच्छा लाभ कमाने को मिलेगा। बस बात यही है कि कहाँ रुकना है और कहाँ शुरू होना है, ये आपको मालूम हो। मैं स्वयं जुआरी नहीं हूँ, मुझे खेलना नहीं आता है, मुझे ना कार्ड्स आते हैं अभी तक, तो उसकी वजह से आपकी टर्मिनोलॉजी क्या है शायद वो मुझे ना मालूम हो, पर जो भी आज के दिन सट्टा खेलते हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा बोला जा सकता है। यानी कि भाग्य का साथ जो है वो है, तो लकी कोइंसिडेंसेस होना ये भी आज के दिन आपको देखने को मिलने वाले हैं। और ऐसे में जो चीज़ मुझे समझ में आती है सबसे ज़्यादा अच्छे से, तो वो ये बता सकता हूँ कि कॉम्पिटिशन एग्जाम देने वाला जो भी इंसान है, जो भी इंसान आज के दिन अपनी नौकरी के लिए इंटरव्यू देने वाला है, उनको सफलता ज़रूर मिलेगी। कॉन्फिडेंस आपके अंदर पूरा है, जो बात करेंगे बहुत इंटेलिजेंटली, बहुत ही खूबसूरती से करेंगे, और इसके कारण आज के दिन आपकी नौकरी पक्की होना ये बोला जा सकता है। जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए आज का दिन सफलता वाला बनने वाला है। टेंशन हटाइए, आराम से अच्छे से एग्जाम दे करके आइए। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो मीन राशि के लिए फिफ्थ हाउस का चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए 45% सपोर्ट की बनती है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं पे जो भी विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको आज के दिन परेशानी ज्यादा देखने को मिल सकती है। अगर एग्जाम है तो झूठी दोषारोपण लगना, यानी कि आप स्वयं का काम कर रहे थे, पीछे वाला आपको परेशान कर रहा है, तो उसमें भी आपको अटका देना, आपसे आपका पेपर ले लेना, या फिर समय पर ना पहुंचने के कारण आपको एग्जाम ही ना देने देना, ये सब परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। इससे एक छूटने का इलाज बताता हूं। जब भी आप एग्जाम देने के लिए आज के दिन बाहर जाने वाले हैं, चौखट पे चार लौंग रखिएगा, उसको मसल करके फिर एग्जाम देने जाइए, और जब तक एग्जाम देकर के वापस लौटे नहीं तब तक घर की तरफ देखिएगा मत। इस चीज का आज के दिन आपको ध्यान रखना है। ऐसे में कामकाज की बात करें, रुपए कमाने की बात करें, तो कुछ परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। आसान नहीं होगा आज का दिन, पर कमा करके जरूर लौटेंगे और जो आपके एक्सपेक्टेशंस थी उसके काफी पास तक पहुंच करके आप जरूर लौटेंगे। और एक चीज आपको यहाँ पे उपाय है, टोटका है, जो भी आप माने, कभी भी खाली हाथ घर पे नहीं आते। आप ऑफिस गए हैं, बिजनेस पे गए हैं, खाली हाथ कभी नहीं आना। घर में चाहे छोटा बच्चा है या नहीं है, हाथ में चॉकलेट लेके आ जाइए, हाथ में दाल लेकर के आ जाइए, दही दूध जो होता है, रास्ते में दस रुपए का कोई भी सामान मिलता है, खिलौना मिलता है, लेकर के घर पे आइए। घर पे आकर के जो भी छोटा बच्चा है उसको दे दीजिए। अगर नहीं है तो घर के मंदिर में सुबह रख दीजिए और जब सुबह वापस निकलते हैं तब उसको किसी भी रास्ते में गरीब बच्चे को या फिर जो भी आपको इंसान दिखता है उसको दे दीजिए। ये चीज़ जो है, ये टोटका जो है, ये बहुत ही काम का है, आपको बता रहा हूँ। इस चीज़ को करना जिस दिन से आपने शुरू कर दिया, आप मान करके चलिएगा कि आपकी किस्मत जो है वो पलटने वाली है। जो ये बोलते हैं ना किस्मत पलट जाएगी, ये चीज़ है और इस चीज़ पे मैं आपको दावा देता हूँ। ऐसे समय में ओवरऑल सक्सेस की जो रेट होती है वो आपकी बहुत बढ़ने वाली है। इस चीज़ को लेकर के निश्चिंत होकर के काम कीजिएगा बिना किसी टेंशन के। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि अभिजीत मुहूर्त होता क्या है, क्या होता है। सूर्योदय से लेकर अगले सूर्योदय तक का समय कुल तीस मुहूर्तों में विभक्त है, जिनमें से पंद्रह सूर्योदय से लेकर के सूर्यास्त तक रहते हैं तथा पंद्रह सूर्यास्त से लेकर के सूर्योदय तक रहते हैं। इन तीस मुहूर्तों में से एक है अभिजीत मुहूर्त। मान्यताओं के मुताबिक हर दिन का कुछ समय बहुत शुभ माना गया है और इस समय कोई भी काम आप कीजिए, कोई भी काम करने पर आपको सफलता ही मिलेगी। आमतौर पर वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन में से ग्यारह दशमलव पैंतालीस से बारह दशमलव पैंतालीस दिन तक का समय जो है ये अभिजीत मुहूर्त कह सकते हैं। हर दिन का मध्य भाग जो है, मिडिल पोर्शन जो है बारह बजे का, अप्रॉक्सीमेटली हम बारह बजे मानते हैं, तो ये अभिजीत मुहूर्त कहलाता है। जो मध्य से पहले के और बाद में दो घड़ी अर्थात अड़तालीस मिनट का होता है। दिनमान के आधे समय को स्थानीय सूर्योदय के समय से अगर जोड़ दें तो मध्य काल स्पष्ट हो जाता है। आप हर रोज का जो सूर्योदय देखते हैं, सूर्यास्त का समय और सूर्योदय का समय न्यूज़पेपर में भी आता है, आपके मोबाइल में भी आता है। जहां पे आप हैं पर्टिकुलरली उस शहर का भी समय आता है। इसमें चौबीस मिनट घटाने और चौबीस मिनट जोड़ने पर अभिजीत मुहूर्त का प्रारंभ काल और समाप्ति काल निकल आता है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, मैथ्स की जरूरत पड़ती है, पर मुझे विश्वास है कि आप में से जो भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं ये आराम से कर सकते हैं। डेली का अभिजीत मुहूर्त आराम से निकाल सकते हैं, वैसे ही जैसे राहु काल का समय आपको मैंने बताया है। ज्योतिष के विद्वानों के अनुसार अभिजीत मुहूर्त जो है हर रोज मध्याह्न से करीब 24 मिनट पहले प्रारंभ होकर के मध्याह्न के 24 मिनट बाद तक रह करके समाप्त होता है। यह मुहूर्त हर रोज हर दिन के सूर्योदय के अनुसार परिवर्तित होता रहता है और यदि सूर्योदय ठीक 6 बजे हो तो दोपहर के 12 बजे से ठीक 24 मिनट पहले और प्रारंभ होकर के ठीक 24 मिनट बाद में यहां तक रहने वाला है। इसको अभिजीत मुहूर्त कहा जाता है। इस मुहूर्त को आठवां मुहूर्त भी कहा जाता है और अभिजीत मुहूर्त और अभिजीत नक्षत्र एक साथ जब पड़ते हैं तो ये विशेष शुभ माना जाता है। तो ऐसे में इस मुहूर्त का आपको मतलब मालूम चल गया कि अभिजीत मुहूर्त होता क्या है। बहुत बढ़िया। अब यह जानना जरूरी है कि इस मुहूर्त में क्या किया जाए। इस मुहूर्त में कोई भी शुभ कार्य किया जा सकता है। सभी शुभ कार्य जैसे किसी विशेष कार्य से यात्रा करनी है, किसी नए कार्य को प्रारंभ करना है, दुकान डालनी है, व्यापार प्रारंभ करना है, धन संग्रह करना है या पूजा का प्रारंभ करना है, पूजा का मुहूर्त ढूंढ रहे हो, ये मुहूर्त हर रोज हर दिन में आने वाला एक ऐसा समय है जिसमें आप लगभग सभी शुभ कर्म कर सकते हैं। मांगलिक काम जो होते हैं या गृह प्रवेश जैसे प्रमुख काम जो होते हैं वो भी ऐसे योगों को देख करके आप कर सकते हैं। पर यहां पे सावधानी रखने की भी एक बात आती है। अभिजीत मुहूर्त में दक्षिण दिशा की यात्रा को निषेध माना गया है, यानी कि दक्षिण दिशा में आप यात्रा नहीं कर सकते हैं। यह सावधानी है अभिजीत मुहूर्त की। हर चीज कर सकते हैं, हर यात्रा पे जा सकते हैं, पर बस एक ही चीज है कि दक्षिण दिशा में यात्रा नहीं होगी। और साथ ही में बुधवार को अभिजीत मुहूर्त में कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए। बस यही एक सावधानी होती है अभिजीत मुहूर्त को लेकर के। आशा करता हूं कि अभिजीत मुहूर्त को लेकर के आप सभी को जो बातें पता करनी थी, जो ज्योतिषीय गणना है, किस तरीके से निकाला जाता है ये मुहूर्त, ये सभी चीजें जो है ये आज आपको मालूम पड़ी होंगी। और सिर्फ और सिर्फ पता करना ही अकेला एक काम नहीं है, अपने आप स्वयं से अगले एक हफ्ते का अभिजीत मुहूर्त आप खुद निकालिए। अपने मोबाइल पे आप देखेंगे पूरे हफ्ते का आपको मिल जाएगा। वहां पे सनराइज का समय कब है, सनसेट का समय कब है, वहां से कैलकुलेट कीजिए, कमेंट बॉक्स में समय लिखिए, मैं आपको बताऊंगा क्या वो सही है या गलत है। इसी के साथ में इस प्रोग्राम को आज के लिए यहां पे अंत करते हैं। चिंता मत कीजिएगा, कल वापस इसी समय आऊंगा और एक नई बात लेकर के आऊंगा। और ऐसे में गणेश चतुर्थी आ रही है, कुछ ना कुछ खास तो जरूर होना चाहिए, तो ऐसे में कुछ खास तो मैं आपके लिए जरूर लेकर के आऊंगा। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करता हूं कि आप और आपका परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमेशा आपके साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।